Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, जब कभी हम लोग सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की हेल्प से अपनी वेबसाइट की रैंकिंग की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले जो पोजीशन आती है वो ये होती है कि हम ऑर्गेनिक रिजल्ट्स के अंदर अपने आप को फर्स्ट पेज के ऊपर लाना चाहते हैं या टॉप फाइव में लाना चाहते हैं या टॉप टेन रिजल्ट्स में दिखाना चाहते हैं या फिर पहली पोजीशन के ऊपर हम अपने आप को दिखाना चाहते हैं। वहीं पर अगर आपसे मैं ये पूछूं कि जो सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस होता है उसमें आप अपनी वेबसाइट को किस तरीके से और कितनी जगहों पर दिखा सकते हो, तो ज़्यादातर लोगों का जो आंसर होगा वो होगा कि हम दो तरीकों से जो है सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में अपनी वेबसाइट की पोजीशंस बना सकते हैं। या तो हम पेड एड्स रन करेंगे या फिर हम लोग ऑर्गेनिक रिजल्ट्स के अंदर अपनी वेबसाइट को रैंक करा सकते हैं with the help of SEO. But guys, क्या आपको पता है दस बारह से भी ज़्यादा ऐसे तरीके हैं जिनके थ्रू हम लोग सर्च इंजन रिजल्ट पेज के अंदर अपनी वेबसाइट को या अपने कंटेंट को रैंक करा सकते हैं। गाइस, जब कभी भी हम बिजनेस की विजिबिलिटी की बात करते हैं, ऐसा नहीं है गाइस कि केवल और केवल हम एक ही पोजीशन को टारगेट करेंगे कि बस ऑर्गेनिक रिजल्ट्स में बस हमारी पोजीशन आ जाए, बस that's it और हम कुछ नहीं चाहते हैं। ऐसा नहीं guys, search engine result pages में ऐसी बहुत सारी डिफरेंट लोकेशंस होती हैं, पोजीशंस होते हैं, फीचर्स होते हैं, ऑप्शंस होते हैं जहां पर भी हम अपने कंटेंट को विजिबल करा सकते हैं, दिखा सकते हैं। गाइस, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। क्या-क्या अलग-अलग ऑप्शंस हैं हमारे पास सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में जहां पर हम अपने बिजनेस की विजिबिलिटी जो है वो करा सकते हैं ताकि हमें बिजनेस मिले। फाइन, तो गाइस इन्हीं सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। चलिए एक एक करके हम लोग एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है that is actually featured snippet. बहुत सारे लोगों को जिनको नहीं पता कि featured snippet search engine result page में कहाँ होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस, यहाँ पर मैंने एक क्वेरी करी है, एक आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ मैंने how to work on Excel, और जैसे मैंने ये सर्च किया आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे सामने ये जो टॉप में आपको रिजल्ट दिख रहा है this is basically position zero, या इसी को हम लोग बोलते हैं हमारा फीचर्ड स्निपेट का रिजल्ट। तो गाइस ज़्यादातर केसेस में हम लोग क्या फोकस करते हैं कि यहाँ पर पहली position, second position, third position, fourth position, यहाँ पर कहीं पर हम शो हो जाएं। बट गाइस और भी बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, प्लेसेस होती हैं सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे जहाँ हम अपनी विजिबिलिटी दिखा सकते हैं। उनमें से ही एक है हमारा फीचर्ड स्निपेट जो कि आप यहाँ पर देख रहे हो। गाइस क्या ऐसे स्टेप्स हमें फॉलो करनी चाहिए, क्या चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए जिससे हमारी जो वेबसाइट है या हमारा जो कंटेंट है वो फीचर्ड स्निपेट में रैंक हो सकता है, इसके बारे में हम लोग डिफरेंट वीडियोस में बात करें, जहाँ पर बहुत डिटेल में बताऊंगा आपको किस टाइप से हम लोग फीचर्ड स्निपेट में अपने कंटेंट को रैंक करा सकते हैं। बट उससे पहले हमें ये समझने की जरूरत है कि क्या-क्या पोटेंशियल है। तो गाइस पहला ऑप्शन आपने देख लिया फीचर्ड स्निपेट। सेकंड ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें that is actually people also ask for. तो यहीं पर अगर हम लोग नीचे आ जाएं, जैसे मैंने क्वेरी करी थी how to work on Excel, तो अगर आप नीचे आ जाओ तो यहाँ पर आप देख सकते हो पीपल ऑल्सो आस्क का भी सेक्शन दिख रहा है। और अगर मैं इसके ऊपर ओपन करूँ तो आप देख सकते हो माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट यहाँ पर रैंक हो रही है। अगर मैं नीचे आ जाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो न्यू हॉरिजॉन्स की वेबसाइट रैंक हो रही है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप अपने आप को रैंक करना चाहते हो गाइस, तो आपका जो वेब पेज है उसके अंदर जो कंटेंट है वो क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में होना चाहिए। अगर क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में आपका कंटेंट, तो वहाँ पर चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि आपका जो कंटेंट है या वेब पेज है वो पीपल ऑल्सो आस्क फॉर वाले सेक्शन के अंदर रैंक हो जाए। तो गाइस ये दो इंपॉर्टेंट फीचर्स हो गई। उसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पर थर्ड फीचर की, तो इमेजेस और वीडियो सर्चेस का भी ऑप्शन होता है गाइस। यहाँ पर हम लोगों को पता है कि अगर हम लोग यहाँ पर जाएं तो इमेजेस का भी ऑप्शन होता है and as well as images के बगल में अगर आप देखो तो यहाँ पर वीडियोस का भी ऑप्शन होता है। तो गाइस अगर आपका कंटेंट वीडियो के फॉर्म में है और नहीं है तो आप प्रिपेयर करें, वीडियो के फॉर्म में भी कंटेंट बनाएं, उसको यूट्यूब पे होस्ट करें, उसको यहाँ पर रैंक कराने की कोशिश करें। फाइन। तो गाइस हम लोग जो बेसिकली बात करें वो अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें कि सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में एज अ बिजनेस ओनर या एज अ वेबसाइट ओनर मेरे पास कौन-कौन सी अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनके थ्रू हम लोग रैंकिंग कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट की बात करें, that is actually video carousels. Video carousels are basically जो आप यहाँ पर देख रहे हो, अगर मैं इमेजेस वाले या वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर नहीं जाता हूँ, यहाँ पर भी आप देख सकते हो एक वीडियो कराउजल टाइप से आपको कभी-कभी यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलते हैं। That is basically video carousel result, जहाँ पर भी आप अपने कॉन्टेंट को शो करा सकते हैं या रैंक करा सकते हैं। Fifth point is Google my business listing. बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है गाइस, उनका गूगल माई बिजनेस के ऊपर अकाउंट ही नहीं है। वो Google Ads की बात करते हैं, वो ऑर्गेनिक रिजल्ट्स की बात करते हैं, वो SEO की बात करते हैं, बट गूगल माई बिजनेस के ऊपर उनकी प्रोफाइल ही नहीं बनी हुई। तो गाइस अगर मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ डेंटिस्ट नियर मी, तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो हमारे रिजल्ट्स आ रहे हैं these are basically Google my business results. तो अगर आपका बिजनेस, भले आप उसका SEO कर रहे हैं वेबसाइट का, राइट, और उसको ऑर्गेनिकली रैंक कराना चाहते हैं, उसके बाद भी आपको ये कोशिश करनी है कि आप जो है गूगल माई बिजनेस के रिजल्ट्स में भी आप जो है वो टॉप पे आ सके। तो ये एक और पोटेंशियल आपके सामने बनता है। सिक्स्थ पॉइंट की अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो आप देख सकते हो which is actually knowledge panel. तो अगर मैं दिखाऊं, जैसे यहाँ पर एक क्वेरी करी मैंने और राइट साइड में अगर आप देखोगे तो this is the knowledge panel. कभी-कभी यहाँ पर नॉलेज पैनल आप देखते हो, कहीं कहीं पर आप नॉलेज कार्ड भी देखते हो। Knowledge card is basically capital of India, ये मैं टाइप करता हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखो कुछ इस टाइप से आपको जो है रिजल्ट दिखाई देता है। That is actually knowledge card. यहाँ पर आपको नॉलेज कार्ड दिखता है और राइट साइड में अगर आप देखोगे तो this is actually knowledge panel. तो इस टाइप से भी हमारा जो कंटेंट है वो रैंक हो सकता है। उसके बाद सेवन्थ पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो which are actually top stories. तो अगर मैं यहाँ पर वापस नरेंद्र मोदी एक बार टाइप करता हूँ, नरेंद्र मोदी टाइप करता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर टॉप, टॉप स्टोरीज आपको दिख रहा है। तो अगर आपकी वेबसाइट कुछ इस टाइप की है, न्यूज़ वगैरह टाइप की अगर आपके पास वेबसाइट है, तो आपके पास अपॉर्चुनिटी बन जाती है कि आप टॉप स्टोरीज में भी जो है वहाँ पर भी विजिबिलिटी जो है वो गेन कर सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो का केवल एक ही पर्पस था कि आपका एक इस टाइप से माइंडसेट डेवलप होना चाहिए कि नहीं नहीं हमें एक चीज़ के पीछे ही भागना नहीं है, और भी बहुत सारे पोटेंशियल है जहाँ पर हम लोग एफर्ट्स करके वहाँ पर भी हम लोग रैंकिंग ला सकते हैं। हो सकता है वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ट्रैफिक ना मिले, बट पोटेंशियल तो है।
The important point is potential है। गाइज अगर मैं कहता हूँ कि ऑर्गेनिक रिजल्ट से आपको 100 का ट्रैफिक मिलता है, मान के चलते हैं, और आपको ये जो दूसरे जो फीचर्स होते हैं उनके थ्रू आपको 5 का भी ट्रैफिक मिलता है, तो प्रॉब्लम क्या है, अगर 5 का भी ट्रैफिक मिल रहा है तो एक एड ऑन ही तो हो रहा है, ऐसा तो है नहीं कि आपका ट्रैफिक कम हो रहा है, थोड़े से आपके एफर्ट्स करने से आपका ट्रैफिक जो है वो एड ऑन ही हो रहा है। उसके बाद अगर एट्थ पॉइंट की मैं बात करूं, that is actually the rich snippets. तो रिच स्निपेट्स के रिजल्ट्स के ऊपर भी सीटीआर वगैरह बहुत ही ज़्यादा हाई होता है। तो गाइस अगर मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, आप देखते हो मैंने क्वेरी करी, बड़ी जनरल सी क्वेरी करी, which is actually paneer recipe, और यहाँ पर अगर आप देखो तो ये जो रेसिपी वाले रिच स्निपेट्स आपको दिख रहे हैं, these are the rich snippets. और उसके अलावा आपने देखा होगा बहुत सारे रिजल्ट्स में आपको नीचे जो है वो स्टार रेटिंग्स वगैरह दिखती हैं, रिव्यूज़ वगैरह दिखते हैं, तो those are also because of the rich snippets. तो आप देखें कि रिच स्निपेट्स के बेसिस पर भी आपका जो कंटेंट है अगर वो रैंक होता है, या रिच स्निपेट्स के साथ अगर आपका कंटेंट जो है रैंक होता है, तो वहाँ पर सीटीआर वगैरह के भी इंप्रूव होने के चांसेस हो जाते हैं। तो एक और पोटेंशियल आपके पास बनता है SERPs में अपने कंटेंट को रैंक करने के लिए। उसके बाद गाइस यहाँ पर नाइन्थ और लास्ट पार्ट है, that is actually the ads. कि एड्स के बारे में तो आपको पता ही कि अगर हमें गूगल के ऊपर जो है पेड एडवर्टाइजमेंट्स करने, सर्च एड्स बेसिकली रन करने हैं, तो हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं। हम एक तो टॉप में अपने एड्स जो है वो दिखा पाते हैं और बॉटम में सर्च इंजन रिजल्ट पेज के हम अपना ऐड दिखा पाते हैं। गाइस कई बार हम ज़्यादातर एफर्ट एक ही डायरेक्शन में करते हैं और ऐसे बहुत सारे पोटेंशियल्स को हम लोग मिस कर जाते हैं। गाइस इन पोटेंशियल को भी हमें समझना चाहिए, सीखना चाहिए कि हर एक चीज़ के लिए किस टाइप से हम ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं और वहाँ पर अपने कंटेंट को रैंक कराना चाहिए। एक ही प्लेटफॉर्म के पीछे, एक ही चीज़ के पीछे अगर आप भागेंगे तो उसी के पीछे, मतलब वहीं से आपको बस पोटेंशियल मिल पाएगा और जो दूसरे सोर्सेज हैं पोटेंशियल के उनको आप उतना ज़्यादा एक्सप्लोर भी नहीं कर पाएंगे। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक ज़रूर करें। SEO की ये प्लेलिस्ट है, SEO से रिलेटेड बाकी अगर आपको इन डेप्थ वीडियोस देखने हैं तो प्लेलिस्ट को ज़रूर आप फॉलो करें। बाकी जो ट्यूटोरियल्स हैं उनकी भी प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल मिल जाएगी इस चैनल के ऊपर। Facebook ads, Google ads, Google analytics, Microsoft और बहुत सारे जनरल वीडियोस भी अभी आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। सात आठ मोर प्लेलिस्ट जो हैं वो हम तैयार कर रहे हैं। बहुत जल्दी इस चैनल के ऊपर आपको और भी ज़्यादा कंटेंट देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ आप इसी तरीके से हमें सपोर्ट करते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.